व्यवसाइक शिक्षा अब युवाउं को बेरोजगारी से बचाएगी, एसिं त्रिपाथी CIC में हुई राष्ट्रिय शिक्षा नीती में व्यवसाइक शिक्षा का नया स्वरूप विशेक संगोश्थी चित्रकूट 10 मार्च, चित्रकूट इंटर कॉलेज करवी, में उप्रधानाचार्य श्री निवास्त्र पाथी की अध्यक्षता में राष्ट्रिय शिक्षा नीती 2020 में व्यवसाइक शिक्षा का नया स्वरूप संगोश्थी आयोजित की गई जिसमें शिक्षकों ने छात्र चात्राओं को व्यवसाइक शिक्षा के महत्व को समझाया और अधिकाधिक चात्र चात्राओं को व्यवसाइक शिक्षा पढ़ने के लिए प्रेरित किया गया प्रधानाचार्य ने कहा कि देश में शिक्षित बेरोजगारों की संख्या दिनो दिन बढ़ रही है, सरकारी नौकरी कम होती जा रही है ऐसी दशा में सरकार व्यवसाइक शिक्षा को बढ़ावा दे रही है राष्ट्रिय शिक्षा नीती 2020 में सरकार ने कक्षा 6-12 तक व्यवसाइक शिक्षा को अनिवार्य करने जा रही है जो 2022-23 से प्रतेक छात्र छात्राओं को पढ़ना होगा उन्ह ज्यादा से ज्यादा चात्र चात्राओं को व्यवसाइक शिक्षा पढ़कर स्वरोजगार की ओर बढ़ना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा चात्र चात्र चात्राओं को व्यवसाइक शिक्षा पढ़कर स्वरोजगार की ओर बढ़ना चाहिए। व्यवसाइक प्रवक्ता सतीश कुमार रेकवार कला प्रवक्ता विने कुमार साहु, रामशरन पवन कुमार वसमस्ठ छात्र चात्राओं मौजूद रहे। गोश्टी का संचालन व्यव साइक प्रवक्ता शंकर प्रसाद यादव ने किया और सभी शिक्षक बंधूं का आभार जताया। रिपोर्ट शंकर यादव चित्रकूट